हेलो फैंस तो आगे आपके का शेयर करेंगी गोवा शॉपिंग का सब्सक्राइब आपके पहला बैग है यह है बैंबो बैग को बहुत जाद अच्छा लगा इसी क्वालिटी बहुत अच्छी है और सब्सक्राइब बात की यह थोड़ा स्कूल की यादिलाती है है यह है सकंड बैगक है यह तान की ते सब्सक्राइब आति हो भूब बहुत अच्छा लगा आप मुझे कमेंट के कि तुरू बताने कि आपके क्यासा लगा तो यह है सेकंड बैग और इसका कलर मुझे बहुत जादा अच्छा लगा तो इसलिए मैंने इसको लिया वैसे जब मैंने एक यूटूबर है मैंने उनका गुवा का हॉल देखा था तो सीम ड्लेख का सेम कलर प्यार यहीं था्व तु यह श्यूट यहां मैं तयुट यह दो मुझे मिला नहीं कोई यह थोड़ बैग और यह भी सेकंड बैग की तरही है सेम कलर है सेम फैबरिक है बस थोड़ा से हार्ड मुझे लगता है और उसकी बाद मैंने लिया है यह जूला बैग और यह बैग मुझे बहुत ज़दा अच्छा लगा इसमें आप देखो की इस तरीके से बना हुआ है जो मुझे बहुत ज़दा अच्छा लगा कलर बहुत अच्छा है और इसमें काफी सामान आजाता है जब मैंने बहुत सारा शॉपिंग कर लिया था बैग और चोटी चोटी चीजे मैंने ली हुई थी तो उसको रखनी के लिए मुझे एक बैग तो तब मैंने इसको लिया हुआ था और यह कॉटन का है तो अगर यह भींगता है तो सामान भी भींग सकता है तो और इसमें एक इस तरीके का पाउच मिलता है अगर आप इसमें आप उच्छी से रख सकते हो और यह बैग है जब मैं कन्या कुमारी गई हुए थी गोवा ज उससे भी कईजाधा है बड़ा है ये और इसमे एक चीज है कि अगर इसमेद पानी भी जाता है गिला होता है तो सामान जो है अंदर का वो गिला नहीं होगा तो ये प्लस पॉइंट है इसका और ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा रगा उसके बाद मैं लिए है ये बैग ये बैग भी कन्या कुमारी से है और ये मैंने पहले ही लिया था बाद में वो दोने बैग लिया था तो ये थोड़ा सा मुझे टेड़ा लगता है बट ये बैग मैंने बहुत यूज करा है कन्या कुमारी से मैंने सिर्फ थ्री बैग लिये थे और उसके बाद है ये बैग गुवा वाली बैग पे आ जाते हैं तो ये बैग ये बैग पैक है यहां पे बाटल भी आपको रखने के लिए मिलता है तो ये पूरा backpack ही तरह है बैक पैक ही है उसकी तरह क्या बोले backpack है ये और काफी बड़ा है लेकिन ये काफी spacious है cotton material है बहुत जादा soft है तो मुझे बहुत अच्छा लगा बट वो uncle इसका कुछ और नाम बता रहे थे इस fabric का और उसके बाद मैंने लिया ये ये basket type का sling bag कह सकते हो आप तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा और टैशल बहुत अच्छा लगा तो मुझे बहुत अच्छा लगा उसके बाद मैंने लिया है ये bag और काफी spacious है आप बड़ा देख रहे हो बहुत बड़ा है और ये thread क बुनाई है इस पर तो ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा थोड़ा डिफरेंट है तो मुझे थोड़े से अलग जो बैग दिखते हों मुझे जादा अच्छे लगते है और इस पीसियस बैग है ये वह three compartment आपको मिल जाता है जिप की quality बहुत जादा अच्छी है इसमें से ये thread निकल रहा है बटको इन्हें स्टिक कर लोंगी इसके बाद है ये bag और ये bag भी मतलब इसमें आप कुछ रखो या ना रखो इसका शेप ऐसा ही रहेगा तो ये bag मुझे अच्छा लगा और ये थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि हां बीच वाली वाई बारी है इ और ये finishing बहुत अच्छी है तो इसको इन्होंने मतलब thread से इसको इसको सिला है क्या किया इसमें बतलब thread से किया हुए stick नहीं किया हुआ है और इसमें space भी काफी अच्छा है इसमें मैंने गौगल रखा हुआ है सही है उसके बाद इसमें लेकिन अंदर का जो fabric इन्होंने य इसमें यह राउंड शेप मेंने बैग लिया मैंने सोचा था कि मैं बैम्बू बैग लूंगी इस टाइप का बट मुझे टाइम नहीं था मेरे पास तो अब मैं आपको दिखाती हूं मेरे सारी बैग्स आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना मिलतीन एक यूटी के साथ बबाई